हाले हो एवरबरे जो आप वीडियो लेक्चर देखने वाले हैं यह पाकिस्तान इंसिट्यूट आप माइंड सैंसेज का एक एक एकरिडिटेट कोर्स का हिस्सा है पूरी कोर्स को परचेस करने के लिए आप नीचे दी गए लिंक को क्लिक कर सकते हैं याद रखेगा कि मार्च 2021 के महिने में आपको सिर्फ 7000 में पूरे थ्री मंच का कोर्स के रिकॉर्डिंग्स विद लेक्चर एंड सेर्टिफिकेशन मिलने वाला हैं एंजोई एंड सेर्टिफिकेशन मिलने को लेकर हम अप्लाइ कर सकते हैं आप्टिमम पर्फॉर्मेंस के ओपर कितनी स्ट्रेस का और पर्फॉर्मेंस के किस तरह की रिलेशन्शिप है I want to bring your awareness to this this slide here if you look at it carefully आप देख सकते हैं के पर्फॉर्मेंस का और प्रेशर का एक बहुत क्लोज रिलेशन्शिप है आप यहाँ से लेकर घाते हैं तो पर्फॉर्मेंस की इंक्रीज हो रही हैं और यहाँ से लेकर जाते हैं तो प्रेशर यानि के experience this pressure or stress, अगर ये pressure and stress बहुत ज्यादा हो, then you are here, high stress and anxiety वाले पार्ट में, so we don't want you to be here, okay, और अगर आप की, आप कहते हैं के जी pressure बहुत हलका, यार मुझे तो कोई फार्क नहीं पड़ता, मैं बड़ा आराम से कर लूँगा, फिर भी आपके performance बहुत डाउन है, जितना pressure increase होता है उसी तरह आपके performance increase होता है, so you need some levels of pressure to reach to your best level of performance, okay, यहाँ आपकी area of best performance है, अगर मैं और इसको explain करूं, तो जो left side में होंगे, वो bottom में होंगे, आप इस bottom के साथ handle करने के लिए आपको चाहिए goals, goals के बगएर आप इस bottom को deal नहीं कर सकते हैं, जब आपको लगता है कि pressure तो है नहीं यार, मेरे माबाब है ना मेरा financial सारे काम कर लेंगे, या कोई जरूरत नहीं है मुझे, I mean बहुत ज्यादा study करने की, क्योंके मेरा अबबु जो है सफारिश लगाएंगे और मुझे पास कराएंगे, तब आप क्या कर रहे हैं, आप pressure कम ले रहे हैं, क्योंके आप को लगता है कि internal resources या external resources आपके पास demands से ज्यादा है, so stress का है, resources जब demand of the world से ज्यादा हो, जब demand of the world से ज्यादा हो, then आप pressure कम ले रहे हैं, और जब demand of the world से कम हो, जब demand of the world से कम हो, perceived demand of the world and then perceived resources, हमने बात किया, perception is, perception is reality, जो आप perceived करते हैं, वो ही real होता है, so जब pressure ज्यादा लेते हैं, क्या होता है, आप हाई anxious में आते हैं, अब इसके लिए आपको deal कैसे करना है, हाई stress के साथ डील करने के लिए, आपको stress management strategies सीखना होता है, for example, meditation, exercise, या और तेकनिक जिसमें आपकी cortisol, यहाँ पर इस एरिया में है, जहां आपका cortisol हाई रहता है, आपका adrenaline बहुत ज्यादा हाई रहता है, so you don't wanna live there, it's a very painful place to be, and you don't wanna live here too, because it's a very boring place to be, what you want is to live here, where you are at your best, और यह में आप, अचा यहार किसी के लिए different है, there is no such a thing के अचा इधना pressure, इधना performance create कर सकते है, this is what you decide for yourself, so if you want the best out of your life, you need to bring out the best out of yourself, and perform the best as much as you can, so this was something really interesting, I thought it is relevant to this learning.